हेलो दोस्तों हमारे चैनल सिवल साइनाइड में आपका स्वागत है दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपके लेकर आए हैं 36 बाइक 50 फुट का एक बहतरीन हाउस प्लान चारो तरफ से इसमें दोदो फूट इसको छोड़ कर बनाया गया है तो प्रॉपर वेंडिलेशन के साथ आपको ये प्लान मिलता है और इस प्लान को शुरू करने से पहले में एक ब्रिफ इंट्रोड़क्शन दे देता हूं आपको कि इस प्लान में आपको क्या क्या मिलने वाला है 36 बाइ 50 फुट के इस प्लान में आपको मिलने वाले हैं तीन बेड्रूम एक लिविंग एरिया किचन डाइनिंग कार पार्किंग लिए बहुत सारा स्पेस कॉमन अटाइच टाइलेट स्टेर केस तो दोस्तों यह प्लान मैं आपको बहुत अच्छे से समझाऊंगा समझने के लिए वीडियो को एंट तक देखिए मेरा नाम है सरफराज और आप देख रहे हैं हमारा चैनल सिविल साइन आई हाई दोस्तों शुरू करते हैं दोस्तों आप देख सकते हैं इस प्लान को जैसे कि मैंने बताया आपको 76 by 50 foot में इसको बनाया गया है यहाँ पर गेट लगाया गया है ठीक सामने ही कार पार्किंग है 10 foot 9 by 15 foot का आपको यह पार्किंग स्पेस मिल रहा है और स्टेर केस भी हमने इसी ओपन एरिया में लगाया है ताकि अगर आप डबल स्टोर या हाउस को बनाते हैं तो उपर वाला फ्लोर यूज़ करने के लिए ग्राउंड फ्लोर में रह रहे हैं मेंबर्स को डिस्टर्ब ना करना पड़े हैं तो काफी बड़ी आपको कार पार्किंग मिल रही है सटेरेर केस एक बराणा मिल रही है यहां से करेंगे दोस्तों आप लिखा है दो स्टेप चड़ कर रहम हॉली आ जाएंगे तक कि अब देख सकते हैं कि हर पड़रूम के इंट्री इस space将 से दी गई है किचन के एंट्री भी इदर से है और 18 फूर्ट नॉइंच बाई 14 फूर्ट का काफी बड़ा आपको हॉल मिल रहा है सिटिंग एरिया भी यही है टीवी कंसोल भी आप यहां लगा सकते हैं तो आप इसको as a lobby as a living area इसको अस्तमाल कर सकते हैं इस तरफ आते हैं किचन डाइनिंग ओपन है यहां देख सकते हैं डाइनिंग टेबल लगा है और साइड में यहां किचन है 7.5 inch by 8.5 foot का यह पूरा एरिया है kitchen plus dining और यहाँ आप देख सकते है kitchen की पीछे एक 3 foot का utility छोड़ा गया है और जिसक्या door भी kitchen की तरफ दिया गया है यहाँ देख सकते हैं अलमारी के लिए भी जगा है kitchen में तो आप इसमें काफी सारा समान रख सकते हैं किचन के वेंटिलेशन के लिए विंडो इस तरफ लगाई गया है पीछे की तरफ जैसे कि मैंने आपको बताया है दो दो फूट इसमें चारों तरफ से छोड़ कर बनाया गया है तो वेंटिलेशन की कोई कमी होने वाली नहीं है आगे आते हैं दोस्तों यह देख सकते हैं यहां पर है common bedroom number 2 11 by 10 का यह bedroom है और यहां पर एक common toilet दिया गया है जो कि इसके जस्त पास में ही है इस toilet को हम lobby से भी यूज़ कर सकते हैं और इस room के जस्त बगल में है इसलिए इसको attach नहीं किया गया है यगर गैस बगल आएं तो एक common toilet होना चाहिए आप इसमें water drop यहां बना सकते हैं इसकी window पीछे की तरफ भी लगी है और side में भी लगी है क्योंकि दोनों तरफ open है तो cross ventilation इसमें बहुत अच्छा होगा तो 11 by 13 foot पा एक अच्छा सा bedroom मिल रहा है आपको इसमें जिसके साथ एक toilet भी अटेच है इसी के ज़स सामने 10 by 13 का एक और bedroom है इसके साथ भी हमने 4 by 8 प्रूप के toilet को अटेच किया है आप देख सकते हैं इसमें water drop भी लगाए गए हैं दोनों rooms में और इस वाले room की window पीछे भी लगाए गए है side में भी इसी तरह से toilet के जो ventilator है वो पीछे की तरफ लगाए गए है दोस्तों आप देख सकते हैं इन दोनों bedroom की बीच में यह जगा है तो cupboard आप यहां पर बना सकते हैं या showcase वगरा कुछ भी लगा सकते हैं दोस्तों उमीद करता हूँ कि प्लान आपको बहुत ही पसंद आया होगा क्योंकि इसमें चारो तरफ window लगाई गई है तो cross ventilation बहुत ही अच्छे से हैं आपको तीन bedroom मिल रहे हैं इतना बड़ा hall मिल रहा है कोई भी function करना चाहें तो बनाए आगया है कि आप ground और first floor separate separate यूज़ कर सकते हैं तो दोस्तों उमीद करते हूँ कि प्लान आप होजची समझायोगर पसंद आओगा बट इनकेस अगर आपके प्लॉट पर साइज डिफ्रेंट है और आप उसमें बहतरी धर्ण बनाना चाहते हैं आपकी डिस्पेले पर हमारे contact number शो कर रहे हैं, अब हमें call कीजिए, whatsapp कीजिए, आपकी requirement के recording, बहुत ही कम rate पर बहुत ही उची दरोपर हम आपके लिक बहसरी नहाँ प्लांत बना कर लाएंगे, दोस्तोंगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, तो हमारे चैनल को subscribe जरूर कीजिए, bell icon को दबा दीजि जरूर कीजिए, झाकी जरूर कीजिए, बहुत है।